हेग गाइज वाट्स अप मैं हूँ आपका दोश्य लक्टा विशेग और आप सभी का स्वागत एक बार फिर से दो तो बायलोजी स्ट्रीम के 80% बच्चे दिन रात बहुत हार्डवर कर रहे हैं एक्जाम पास आ रहा है लेकिन सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या है कि उनको उ होते डी मोटिवेट कि उनसे ना होगा और वो क्या करें इसलिए मुझे कॉल कर रहे हैं तो आज की वीडियो इसी पर है हम आपको बताराएंगे कि कैसे आप बहुत आसानी से सेलेक्शन दे पाएं और साइंटिफिक वे क्या है नीट इग्जाम पर तैयारी करने का दो सबस गंटे शे घंटे बालो जी की बुक लिए जूटे रहते हैं लेकिन जब बात आती है को सॉल्व करने की बस वह पीछे हड जाते हैं ऐसे ही फिजिक्स में और से मैस केमेस्टी में जैसे फिजिक्स के नुमेरिकल के बारी या एक नुमेरिकल लगा दस में नहीं आया बस हो या मेरे सना होगा हार मान लेते हैं और यह है असफल होने का पहला स्टेप जो बच्चे फिजिक्स या केमेस्टी के नुमेरिकल केमेस्टी के रियक्शन से हार मान लेंगे वो बच्चे डॉक्टर कभी नहीं बन सकती हैं अगर आपका सबने डॉक्टर बनने का है तो आज ह अपने इस बुरी आदत को हटाईए और नमबर आप question को solve करिए दूसरी बार आपके theory portion से physics या chemistry के 20-25% question ही आते हैं प्रत्य एक्जाम में जो बच्चे एक्जाम एक दो बार दे चुके हैं उनको बेहतर पता है कि उनके exam में कितने numercus आते हैं लेकिन problem क्या है कि उनको पता है कि लेकिन वो करेंगे क्या उनकी दिल की दिल की क्या है theory पढ़ो फिजिक्स पढ़ो ही न सिफ बलोजी पढ़ते रहो अब अलोजी पढ़ने के बाद भी score नहीं कर पाते हैं तो दोस्तों आज आपको बता रहें simple technique जिसको बोलते है active recall technique यह technique है scientific approval इसको मिला हुआ है और यह हम या हमारे कई friends या जो भी मुझे guide के सबने बताया कि जब भी तू पढ़ाई करना तो सबसे पहले topic को पढ़ने के बाद उस topic से number आप question को solve कर, physics से डरना छोड़ दे, numerical से खेलना start कर दे, हो सकता है कि एक दिन, दो दिन, दस दिन आपको numerical में time लगे, आपको एक question solve करने में 15- 20 मिन भी लग जाए, आप एक घंटे में सिर्फ 10 question ही करो, लेकिन ये जो 10 questions हैं, ये आपने दिल से सीखे हैं, आपने दिमाख सिस्क किये हैं, तो ये 10 question आपको आज के 10 दिन के बाद काफी हिपल होगा, आज मालिया आप एक घंटे में 10 करते हो, कल एक घंटे में 12 करोगे, प 45 minutes, 45 questions, ठीक है ना, तो जाहिर सी बात है कि आपके पास एक मिनिट में एक question आपको करना होगा, थेयोरी अगर आपको 10% मिल गई, तो बढ़िया है, आपको 45 में 10 question मिल गया मालिया, थेयोरी के, कर लोगे भाई, आराम से कर लोगे, अगर थेयोरी है जादा जादा, लेकिन अ अगर आपको numericals को लगाना है, numericals को accurate करना है, सही करना है, और proper time में करना है, तो उसके लिए आपको numericals हैं, यदि actions हैं, उनसे खेलना पड़ेगा, आप इतनी अच्छी calculation कर लो आप, कि सब कुछ आपके tip पे हो, फार्मूला देखा, जो भी question को mention किया, of attack से answer आ जाए, जि इसको मैं आपको लिख के देदू, बालो जी पर आप 10 घंटे पढ़ते हो, अब भाई, same problem आती है, आपको बालो जी में, आप बालो जी पढ़ते हैं तो हो, लेकिन आपके number of questions नहीं होते हैं, अब यही गलती है, आप दिन भर theory पढ़ने से आपको selection नहीं मिलेगा, बालो ज जहां से आपको question मिले, solve करो, जो question ना है, उसके लिए theory देख लो भाई, simple तरीका है, apply करोगे तो life में कभी हारोगे नहीं, और सफलता हमेशा आपको मिलेगी, जिस बच्चे ने physics, chemistry, biology के, इन बच्ची हुए समय में, number आप questions को solve कर लिया है, उनके concept को समझ लिया है, तो मैं guarantee लेता हूँ, उस बच्चे के इस exam में, 600 से अधिक number अगर नहीं आए, तो मैं अपना channel close कर दूँगा, दोस्तों, simple request यह है, कि पढ़ाई करिए, लेकिन सही दिशा में पढ़ाई करिए, सही target को target करिए, तभी आपका selection होगा, और theory के पीछे ना भाग के, अगर आप number आप कु प्लम्स है, और आप कैसी वीडियो चाहते हैं, दूसरी बात अगर आप नए हैं, तो प्लीज सब्सक्राइब करने हमारे चैनल को, वीडियो को कर दें, लाइक और अपने उन फ्रेंड्स को share करें, जो बच्चे हो रहे हैं, जो बच्चे अपने आप से हार रहे हैं, जो कि पढ़ने में बहुत टालेंटेड हैं, मैं कुशिस करूँगा कि उनको उनकी एक्चुलिटी बताऊं, और वो नीट एक्जाम में अच्छा स्कोर करें, इसके लिए मैं सब्सक्राइब को मोटिवेट कर सकूँँ, तो प्लीज, आप सभी इस रिक्रेस्ट हैं, प्लीज हमें